नमस्कार साथियों, मैं दीपक आप सभी का Maths Gurukul पे स्वागत करता हूं। तो आज हम पढ़ेंगे percentage के क्वेश्चन। Percentage क्वेश्चन है, वोटिंग वाले क्वेश्चन है, मतदाता वाला, जो दो उम्मीदवार भाग लेते हैं चुनाव में तो उसमें उस टाइप के क्वेश्चन जो आते हैं, और ये क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, जैसे railway, SSC CGL and CPO and CTET। तो चलिए आइए शुरू करते हैं और क्वेश्चन को बनाते हैं। क्वेश्चन को सबसे पहले समझते हैं। देखिए बोर्ड पे जो लिखा हुआ है, मैं आपको एक बार बता देता हूँ क्वेश्चन क्या है। किसी चुनाव में दो उम्मीदवार भाग लेते हैं, 20% वोट अवैध घोषित हुए तथा जीतने वाले प्रत्याशी वैध मतों का 70% प्राप्त करता है तथा 9600 वोटों से जीतता है। तो ज्ञात करें कुल पंजीकृत मतदाता और वैध मत। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है ना, तो हमारे सबसे पहले दिमाग में ही आना चाहिए कि ये क्वेश्चन में हम क्या अप्रोच लगाए कि सबसे आसानी तरीके से हो जाए। तो इसको अप्रोच लगाने का होता है, देखो दो उम्मीदवार है, जिसमें जो जीतने वाला व्यक्ति है उसको जो है जितना भी वैध मत हुआ है, जितना उस उसमें से कितना मिला, वो 70% मिला है, जितना भी वोट जो है सो डाला गया। अब वोट जो अवैध घोषित हो गया, जितना डालने के बाद जो है वे वोट क्या हो गया, अवैध घोषित हो गया, वो है 20%। और जो जीतता है तो कितने वोटों से जीतता है, 9600 वोटों से वो जीत जाता है। तो इसमें हमें पता नहीं है कि वोट कितना है। अगर हमको ये पता हो जाए कि इसमें टोटल वोटिंग कितना हुआ है, तो हम उसका क्या करेंगे, 20% वोट जो है सो अवैध घोषित कर देंगे। अब बाकी उसका 70% जिसको मिला है उसका निकाल लेंगे, तो हम हमें पता हो जाएगा कि इतने वोटों से वो जीत रहा है। तो उसमें निकालना है कि कुल पंजीकृत मतदाता, यानी कि कितने मतदाता उस वोटिंग लिस्ट में पंजीकृत थे, हमको ये निकालना है। दूसरा है कि वैध मत, यानी कितना जो है वैलिड वोट हुआ, यानी कितने वोट जो है सही हमारे निकले। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करते हैं, ऐसा मान लेते हैं कि हमारा वोट जो था ना वो 100 था, 100 यूनिट मान लीजिए या 100 मान लीजिए, इस तरह से। अब इसमें जो है हमारा 20% वोट क्या हो गया, अवैध हो गया, इनवैलिड हो गया। तो 100 का 20% कितना होगा, 20। तो हमारा वोट बचा कितना, 80 यूनिट बचा। वोट कितना बचता है हमारे पास, 80 यूनिट हमारे पास वोट जो है वो बच जाता है। अब इसी का जीतने वाले कितने लाए हैं, 70%, तो इसका हम 70%। तो अब जीतने वाले 70 है तो हारने वाले कितना लाया होगा, स्वाभाविक बात है कोई चीज़ 100% होता है तो हारने वाला लाया होगा 30%।
तो 20% जो है अवैध हो गया, 70% जो है कह रहा है कि जीतने वाले प्रत्याशी वैध मतों का, यानी कि हमारे पास अब ये वैलिड वोट है, ये वोट कैसा है हमारा, वैध है, 80 वोट हमारा वैध है। तो 70% जो ला रहा है वो इसी वैलिड वोट का, ये वैलिड वोट यानी कि वैध हमारे वैध मतों है उसका, और जो, जो हारने वाले हैं 100% में से 30% हारने वाले को आएगा। तो अगर हम ये निकाल ले कि जीतने वाले और हारने वाले के बीच में कितने का अंतर है, जीतने वाले और हारने वाले के बीच में अंतर कितने का, ये 70 लाता है और ये 30 लाता है, तो इससे जितना ज़्यादा लाएगा उतना ही वोट से तो वो जीतेगा। तो ये कितना लाएगा, ये 40% जीतने वाला अधिक ला रहा है। और कह रहा है क्वेश्चन कि वैध मतों का 70% प्राप्त करता है तथा 9600 वोटों से जीतता है, यानी कि वो इतना वोट जो एक्स्ट्रा लाता है उसी एक्स्ट्रा इतना वोट से वो जीत जाता है, यानी कि वो 40% जो है वो इसी के बराबर है। तो सबसे पहले हम ये निकाल लेते हैं कि 80 का जो है 40% कितना होगा, तो 80 का 40% हम निकाल लेते हैं, 80 मल्टीप्लाई 40 ये हो जाएगा हमारा 32, 80 का 40% जीरो जीरो कट जाएगा, आठ चौक बत्तीस, 32। यानी कि अगर 100 के अकॉर्डिंग देखें, 100 के अकॉर्डिंग तो जीतने वाले जो व्यक्ति है ना वो 32 वोट ज़्यादा लाता है, और ऐसे एक्चुअल में लाता कितना है, तो इसका 70% निकालिए तो 56 आएगा, इसका निकालेंगे तो 24 आएगा, यानी कि जो हारने वाला है उसे कितना आता है, लेकिन दोनों के बीच का अंतर कितना है, 40% है। तब इसका 40% निकाल दीजिए या फिर इसका 70% निकाल के इसका 30% निकाल के दोनों में से माइनस कर दीजिए, एक ही बात है। तो इतना क्यों करने जाएंगे, इसे दोनों का अंतर देख लेते हैं, यानी कि 40% वोट वो एक्स्ट्रा लाता है, इसी वजह से वो जीत जाता है। लेकिन हमें क्वेश्चन कह रहा है नहीं, 9600 एक्स्ट्रा वोट ला के वो जीतता है। तो हमें यहाँ से मालूम चल गया कि 32 वोट एक्स्ट्रा लाता है, लेकिन हमारे दिया हुआ है कितना है, 9600। तो यहाँ से अब एक यूनिट की वैल्यू निकाल लेते हैं, 32, 32 थ्री जा 96, एक यूनिट जो वोट है उसकी वैल्यू है 300। हमें पूछा है कुल पंजीकृत मतदाता, तो कुल पंजीकृत मतदाता कितना है, 100 है। तो आंसर हमारा सीधा सीधा यहाँ पे हम लिख देंगे 100 मल्टीप्लाई बाय 300, यानी कि हमारे सामने कितना आ गया, ये यानी कि थर्टी थाउजेंड हमारा जो है, तीस हजार जो है वो पंजीकृत क्या है, मतदाता है, यानी कि इतने लोगों का जो है वोटर लिस्ट में नाम है। वैध मत यानी कि 80 यूनिट वोट वो लाता है, मतलब 80 यूनिट वोट जो है सही होता है, यानी कि वैध, वैध है, बस वैलिड वोट है। तो 80 मल्टीप्लाई बाय एक यूनिट का वैल्यू कितना है, 300, तो हो जाएगा 24,000। तो इस क्वेश्चन को जो है इस तरह से करेंगे तो बहुत इजी तरीका से कर सकते। चलिए एक बार मैं फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ। कहता है किसी चुनाव में दो उम्मीदवार भाग लेते हैं, चुनाव हो रहा है, दो कैंडिडेट ने भाग लिया, 20% वोट जो है सो अवैध घोषित हो गया, यानी कि 20% वोट हमारा क्या हो गया, इनवैलिड हो गया, और जीतने वाले प्रत्याशी जो है वैध मतों का 70% लाता है तथा 9600 वोटों से वो जीत जाता है। मतलब यानी कि 70% लाता है लेकिन जीतता कितना है, इतने वोट एक्स्ट्रा आता है उसे जितने जो है जीता है उसमें, यानी कि हारने वालों से इतना वोट हम कह सकते हैं कि ज़्यादा ला रहा है वो। तो हमने मान लिया कि 100 यूनिट जो है पंजीकृत मतदाता है, उसमें से 20% हमारा हो गया अवैध, तो 100 का 20% होता है 20, यानी कि 80 हमारा क्या है, वैलिड वोट है। क्या है, वैलिड वोट है, यानी कि वैध मत है। इसी का 70% ला रहा है जीतने वाले, तो इसका 70%, इसी का 30% लाएगा हारने वाले, क्योंकि 100 ही परसेंट वोट गिरा है, 70 ये ले आया 30, तो जीतने वाले कितना ज़्यादा ला रहा है, तो 40% ज़्यादा ला रहा है, तो इसी का 40%, 80 का 40% हो गया 32। हम कह रहे नहीं 32 ला रहा है, लेकिन यहाँ दिया हुआ है 9600, तो 9632 के इक्वल है, तो एक यूनिट का वैल्यू हो गया हमारा 300। 100 यूनिट है जो पंजीकृत मतदाता है, तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे 300 को आ जाएगा 30,000। वैध बोला है यानी कि वैलिड वोट, तो वैलिड वोट हमारा 80 है, उसको 300 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा हमारा 24,000। चलिए आइए चलते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसी चुनाव में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चुनाव में दो उम्मीदवार है, 20% मतदाता वोट नहीं डालते हैं और 12 से ही 1.2% वोट अवैध घोषित होता है तथा जीतने वाले प्रत्याशी वैध मतों का 60% प्राप्त करता है तथा 5600 वोटों से जीतता है, तो पंजीकृत मतदाता की संख्या ज्ञात करो। क्वेश्चन कह रहा है किसी चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, और उसमें से 20% वोट हमारा क्या हो गया, इनवैलिड हो गया, यानी कि मतदाता वोट डालते ही नहीं है, सॉरी मतदाता वोट डाले ही नहीं, डालने ही नहीं गए। और हमारा जो 12 से 1.2% वोट है वो क्या हो गया, अवैध घोषित हो गया, यानी कि इनवैलिड हो गया। और जीतने वाले को जो भी वैलिड वोट है, यानी कि वैध मत है, सही मत जो गिरा है इनवैलिड वोट काट के, अवैध वोट काट के, उसको 60% प्राप्त हुआ और वो जीत जाता है 5600 वोटों से। तो कितने लोग पंजीकृत है, यानी कि मतदाता सूची में कितने लोगों का नाम है वो ज्ञात करना है। कुछ नहीं करना है। इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले मान लेते हैं कि मतदाता सूची में 100 लोगों का नाम है, यानी कि हमारे पास कितना है, 100 यूनिट, 100 यूनिट हम मान लेते हैं। इतने लोगों का नाम क्या है, एक पंजीकृत है वोटर लिस्ट में। अब इसका जो है 20% वोट लोग डालने ही नहीं गए, तो 100 का 20% कितना हो गया, 20 हो गया। तो 80 लोग वोट डालने गए, वोटिंग करने गए। ये ऐसे लोग हैं जो वोटिंग करने गए, वोटिंग। और ये है वोटर लिस्ट, ये है वोटिंग लिस्ट। लेकिन जो डालने गए 80 लोग, उसमें से 80 यूनिट वोट जो डाले गए वो 12 से ही 1.2% वोट क्या हो गया, अवैध हो गया, यानी कि इनवैलिड हो गया। तो वैलिड वोट कितना है, तो इसका निकाल लेते हैं। तो इसका जब आप निकालेंगे 80 का 12 से ही 1.2 होता है, 1 अपॉन निकालेंगे 8 होता है, परसेंटेज जब निकालेंगे तो इससे ये कैंसिल हो गया तो हो गया 10, यानी कि हमारा वैलिड वोट कितना हो गया, 70 हो गया। 12 से ही 1.2%, इसका जब निकालेंगे 12 से 1.2 तो 25 बट्टे जो है ना ये 2 आएगा, अब डिवाइड बाई 100, तो 12 से 1.2% होता है आपका 1 अपॉन में 8, तो 80 मल्टीप्लाई 1 अपॉन में 8 10, यानी कि 70% क्या है हमारा ये वैलिड वोट है, यानी कि हमारा ये वैध मत है। इसी वैध मत का जीतने वाले 60% प्राप्त करते हैं। कितने प्राप्त करते हैं, 60%। और हारने वाले कितना मिलता है, तो हारने वाले को 40% मिलेगा। दोनों के बीच, जीतने वाले और हारने वाले के बीच का अंतर कितना है, 20%। यानी कि यही 20% वो एक्स्ट्रा वोट लाता है तो वो जीत जाता है। वही एक्स्ट्रा वोट कितना है, 5600। तो हम बीस, सत्तर का 20% निकालेंगे, 70 का 20% जब निकालेंगे तो ये आ जाएगा आपको जीरो जीरो कैंसिल, सात दूना चौदह, यानी कि चौदह यूनिट वोट जीतने वाले क्या ला रहा है, एक्स्ट्रा ला रहे हैं, अगर हम सौ लेके चल रहे तो। लेकिन यहाँ पे जीतने वाले कितने वोट ला रहे हैं, पाँच हज़ार छः सौ, और वो जीत जाता है। तो ये चौदह जो है किसके बराबर है, पाँच हज़ार छः सौ। तो एक यूनिट का वैल्यू निकाल लेते हैं, चौदह चौका छप्पन, चार सौ, यानी कि एक यूनिट वोट कहिए उसका वैल्यू कितना है, चार सौ है। या एक यूनिट हम जो माने हैं वो कहिए, यहाँ से एक यूनिट निकल गया, अब एक यूनिट में कुछ भी आ सकता है, वोट भी आ सकता है, कितने लोग नहीं डाले वो भी निकाल सकते हैं। लेकिन हमें पूछा है कि पंजीकृत मतदाताओं की संख्या, तो पंजीकृत कितने लोग हैं, वोटिंग लिस्ट में कितने लोगों का नाम है, सौ लोगों का, एक का वैल्यू कितना है, चार सौ। तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से पंजीकृत मतदाता सौ मल्टीप्लाई बाय फोर हंड्रेड आ गया फोर्टी थाउजेंड। अगर प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दो। Thank you for watching this video.